हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज भिन्नों का घटाना सीखेंगे कि भिन्नों का घटाना जो होता है इसको किस प्रकार से हल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, जब भी आपको भिन्नों का घटाना मिले तो उसको हल करते समय इसके हर को देखा जाता है कि हर बराबर है कि नहीं है। यदि हर बराबर होता है तो उसके अंश को सीधा सीधा घटा दिया जाता है। फ्रेंड्स, यदि हर बराबर नहीं होता है तो उसको किस प्रकार से हल करेंगे, इसका भी तरीका इस वीडियो में आपको सिंपल तरीका से बताया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने ये क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स, आपको क्या करना है कि एक बटा के पाँच में से आपको माइनस दो बटा के पाँच, माइनस सात बटा के पाँच, माइनस तीन बटा के पाँच को हल करना है। तो फ्रेंड्स, हल करते समय आपको बताए हैं कि इसके हर को देखा जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे इसके हर को देखिए, देखिए यहाँ पे पाँच है, यहाँ पे पाँच है, यहाँ पे भी पाँच, यहाँ पे भी पाँच। तो फ्रेंड्स, जब हर बराबर होता है तो इसके अंश को सीधा सीधा घटा दिया जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए देखिए इसको कैसे घटाते हैं। देखिए आप क्या करते हैं फ्रेंड्स, इसका जो दिया है हर में पाँच है तो यहाँ पे पाँच लिख लीजिए, ठीक है, पाँच लिख लिए। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे एक लिखा है, एक लिखिए, ऋण का चिन्ह है तो ऋण दीजिए, दो लिखिए, ऋण का चिन्ह है ऋण लिखिए, सात है तो सात, ऋण का चिन्ह है ऋण लिखिए, तीन है तो तीन लिखिए, ठीक है। इतना लिखने के बाद क्या करना है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे थोड़ा आप ध्यान दीजिएगा। क्या करना होता है फ्रेंड्स कि जो ऋण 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 होता है आपस में ऋण वाले को आपस में जोड़ते हैं और जो धन वाला होता है उसको घटाया जाता है। तो देखिए इसके सामने धन है तो इसको इसी प्रकार उतारिए, उतार लिए। देखिए ऋण ऋण ऋण, यानी जो माइनस वाला होता है इन सबको आपस में जोड़ा जाता है। इसी तरह कितना भी माइनस हो सभी माइनस वाली संख्या आपस में जोड़ दिया जाता है। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा कि जितना माइनस वाला चिन्ह वाला संख्या होता है सभी को जोड़ा जाता है। तो देखिए माइनस माइनस माइनस, तो देखिए जोड़ सात तीन दस, दस दो बारह, बारह लिखिए। जब माइनस माइनस जोड़ा जाता है तो इसके सामने का चिन्ह माइनस होता है, ये ध्यान दीजिएगा। और अपान कितना है, बटा के पाँच है, तो यहाँ पे पाँच लिख लीजिएगा। अब बराबर देखिए ये धन, यहाँ पे धन है, ये माइनस है, धन और माइनस होता है तो इसको घटाते हैं। तो देखिए बारह में से जब भी घटाएंगे तो बड़ी संख्या में से ही छोटी संख्या घटाते हैं, तो बारह में से एक जाएगा, कितना बचेगा आपका फ्रेंड्स, ग्यारह बचे बचेगा। देखिए किस में से घटाएं ये भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बारह में से घटाएं तो बारह के सामने चिन्ह किस चीज़ का है, माइनस का, तो यहाँ पे माइनस रखेंगे। और अपान कितना है, पाँच है, तो यहाँ पे पाँच रखेंगे। यही फ्रेंड्स आपका क्या हो जाएगा कि आंसर होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से कितनी भी बड़ी संख्या का आपको घटाना मिले, जिस प्रकार बताएं इसी प्रकार इसको हल किया जाता है। चलिए फ्रेंड्स एक नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जिसका हर बराबर न हो। देखिए फ्रेंड्स ये आपका दूसरा सवाल है कि तीन बटा के नौ माइनस दो बटा के छः माइनस एक बटा के अट्ठारह माइनस पाँच बटा के बारह। इसके हर को ध्यान से देखिए, यहाँ पे नौ है, यहाँ पे छः है, यहाँ पे अट्ठारह है, यहाँ पे बारह है, जो कि इसका हर बराबर नहीं है। तो फ्रेंड्स हर बराबर करने के लिए आपको क्या करना होता है, इसका एलसीएम अर्थात लघुत्तम समापवर्तक निकाला जाता है। चलिए नौ, छः, अट्ठारह और बारह का आपको एलसीएम निकाल के बताते हैं कि कैसे निकाला जाता है। देखिए यहाँ पे नौ लिखिए, छः लिख लीजिए, अट्ठारह लिखिए और बारह, ठीक है। इसका एलसीएम निकाल के भी बता देते हैं जिससे आपका बेसिक कंसेप्ट एकदम क्लियर हो जाए। देखिए पहले दो से कटाइए, छोटी संख्या दो से कटाइए। देखिए दो का भाग नौ में देंगे नहीं कटेगा, नौ दो तिहाई छः, दो नौ अट्ठारह, दो छः का बारह। फिर दो से कट रहा है तो दो से कटा लीजिए, तीन नौ और दो तिहाई छः, ठीक है। अब देखिए तीन से कट रहा है, तितली के नौ, तीन के एम तीन, तितली के नौ, तीन के एम तीन। अब कितना से कट रहा है फ्रेंड्स, तीन से, देखिए एक हो जाएगा, एक हो जाएगा, तीन के एम तीन, तीन के एम तीन होगा, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए ये आपका आगे कितना एलसीएम आ गया, तितली के नौ, नौ दूना का अट्ठारह, अट्ठारह दूना का छत्तीस। एलसीएम जितना आता है फ्रेंड्स यहाँ पे इसको इसी प्रकार लिख लीजिए, छत्तीस है तो छत्तीस, देखिए तितली के नौ, नौ दूना का अट्ठारह दूना के छत्तीस, छत्तीस आ गया। अब अगला स्टेप पे क्या करते हैं फ्रेंड्स कि इसका जो यहाँ पे हर लिखा है इसका इसमें भाग देते हैं। चलिए भाग दीजिए और देखिए कितने बार में कट रहा है, नौ चौक को छत्तीस, चार बार में, तो चार इसके कपार पे लिख लीजिए, चार लिख लिए। देखिए चार के गुणा तीन में कीजिए, यानी कि चार के गुणा इसके अंश में जो रहता है उसी संख्या में किया जाता है। चार गुणा तीन में करेंगे चार तेई बारह, बारह कर लिए। यहाँ पे माइनस का चिन्ह है तो माइनस का दीजिएगा। छः का भाग छत्तीस में दीजिए, कितना होगा, छः छड़ा का छत्तीस, छः बार, यानी यहाँ पे छः लिख लीजिए। छः के गुणा दो में करेंगे कितना, छः दूना के बारह होगा, बारह, माइनस के चिन्ह माइनस का दीजिए। अट्ठारह का भाग छत्तीस में देंगे, अट्ठारह दूना के छत्तीस, दो बार, यानी दो लिखिए, दो का एक में गुणा करेंगे दो एक एम दो हो जाएगा, माइनस के चिन्ह है माइनस का, बारह का भाग छत्तीस में देंगे तो बारह त्याई छत्तीस, तीन यहाँ पे लिख लीजिए। देखिए तीन का गुणा पाँच में करेंगे तो कितना होगा, तीन पाँच पंद्रह। देखिए फ्रेंड्स अभी आपको ऊपर बताए हैं अगले सवाल में कि जितने माइनस वाला होता है सबको आपस में जोड़ लिया जाता है। देखिए ये धन है तो ये इसको इसी प्रकार उतारिए। अब इन सबको आपस में जोड़िए, देखिए कैसे जोड़ेंगे, पाँच दो सात, सात दो नौ, एक एक दो, यानी कि उनतीस हो गया। और देखिए सभी माइनस को जब आपस में जोड़ा जाता है तो चिन्ह किस चीज़ का रखेंगे, माइनस का रखेंगे, ठीक है। अपन कितना है, छत्तीस है तो छत्तीस उतार लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स अब क्या करते हैं, यहाँ पे बराबर का दे दीजिए। अब क्या करते हैं फ्रेंड्स कि बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को घटाते हैं, घटाइए। नौ में देखिए उनतीस में से बारह घटा लीजिए तो इकाई का इकाई के स्थान से घटाइए, नौ में से दो जाएगा कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, सात और दो में से एक जाएगा एक, यानी सत्रह बटा कितना हो जाएगा छत्तीस। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे आप एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि जिस संख्या में से घटाते हैं जो संख्या उसके सामने चिन्ह देखते हैं कौन सा चिन्ह है। देखिए उनतीस में से बारह घटाए तो उनतीस में से घटाए तो उनतीस के सामने चिन्ह चिन्ह किस चीज़ का है, माइनस का, तो यहाँ पे माइनस दे देंगे। यही फ्रेंड्स आपका क्या हो जाएगा माइनस सत्रह बटा के छत्तीस, यही आपका फ्रेंड्स आंसर होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से हम भिन्नों का जोड़ और जोड़ जोड़ और घटाना या जो भी दिया रहता है उसको इसी प्रकार से हल करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।